ॐ श्रीगुरुभ्यो नमः। हरिः ओम्। जातवेदसे सुनवाम सोममराति यतो निदहाति Vedas। स नः परषदति दुर्गानि विश्वा नावेव सिन्धुं दुरितात्यग्निः। तामग्निवर्णां तपसां ज्वलन्तीं वैरोचनीं कर्मफलेषु जुष्टाम्। दुर्गां देवीगुं शरणमहं प्रपद्ये सुतरसि तरसे नमः। अग्ने त्वं पारया नव्यो अस्मान् स्वस्तिभिरति दुर्गाणि विश्वा। पूश्च पृथिवी बहुला न उर्वी भवातोकाय तन्याय संयोः। विश्वानि नो दुर्गः जातवेदसिन्धुन्ननावा दुरितातिपरशि। अग्ने अत्रिवन्मनसा गृणानोऽस्माकं बोध्यविता तनूनाम्। पृतनाजितगुं सहमानमुग्रमग्निगुं हुवेमा परमात् सदस्थात्। स नः परषदति दुर्गानि विश्वा क्षामद्देवो अतिदुरितात्यग्निः। प्रत्नोषिकमीड्यो अध्वरेषु सनाच्च होता नव्यश्च सत्सि। स्वाञ्चा अग्ने तनुवं पिप्रयस्वास्मभ्यञ्च सौभगमायजस्व। गोभिर्जुष्टमयुजो निषिक्तन्तवेन्द्र विष्णोरनुसञ्चरेमा। नाकस्य पृष्ठमभिसंवसानो वैष्णवील्लोक इहामादयन्ताम्। कात्यायनाय विद्महे कन्याकुमारी धीमहि तन्नो दुर्गिः प्रचोदयात्।
सभी को सुप्रभात और जय माँ दुर्गा। आज हम वफा सुल्तान की किताब एक अ गॉड हू हेट्स, एक अल्लाह जो नफरत करता है या एक खुदा जो नफरत करता है, उसका पांचवा भाग देखेंगे, the nature of God in Islam की, Islam का अल्लाह कैसा है। लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह हम न्यूज़ पढ़ेंगे। तो आज की मेरी स्ट्रीम छोटी ही होने वाली है, एक घंटे में समाप्त हो जाएगी। मैं आपके साथ शेयर करती हूँ।
पहली न्यूज़ है, मौलवी वसीम को पानीपत से कैराना ले गया उर्दू का उस्ताद दिलशाद, डंडे से पीट पीट कर मार डाला, फिर निर्माणाधीन मकान में गाड़ा। आरोपित ने पुलिस को बताया है कि वह वसीम को काम दिलाने के बहाने कैराना ले गया था। उसने उसे एक निर्माणाधीन मकान में बैठने को कहा, तभी मौका पाकर दिलशाद ने वसीम के सिर पर डंडे से ताबड़तोड़ कई वार किए, जिससे उसके उसी मौके पर मौत हो गई। दूसरी न्यूज़ है, नौकरी, रोजगार और पैसे का लालच, यूपी के हरदोई में 40 लोगों को ईसाई बनाने की कोशिश करने वाला गिरफ्तार, कहा हिंदू धर्म अच्छा नहीं। पुलिस अधिकारी ने बताया कि चौपाल में मौजूद लोगों में से एक बबलू दयाल ने पुलिस को बताया कि कमलेश ने पहले सभी को समझाने की कोशिश की कि हिंदू धर्म अच्छा नहीं है और बाद में भोले भाले स्थानीय लोगों को ईसाई धर्म अपनाने के लिए मजबूर किया और रोजगार का लालच दिया है। अगली न्यूज़ है, हिंदू देवी देवताओं की पूजा करती हो नहीं देंगे कास्ट सर्टिफिकेट। महाराष्ट्र के नांदेड़ में एमबीबीएस लड़की के साथ भेदभाव, लोग भड़के। मयूरी के पिता का कहना है कि समिति के कुछ लोगों ने उनके घर पर भगवान शिव और दूसरे देवी देवताओं की मूर्तियां देखी। समिति के लोगों का कहना है कि मयूरी हिंदू देवी देवताओं की पूजा करती है, इसलिए वह महादेव कोली जनजाति से अलग है और उसे प्रमाण पत्र नहीं दिया जा सकता। अगली न्यूज़ है, मदरसे में तालीम लेने आई नाबालिग, वीडियो बना ब्लैकमेल कर रहा था मौलवी शहादत हुसैन, गिरफ्तार, दावा मोबाइल में हजारों अश्लील फोटो मिले। पीड़ित छात्रा ने आरोप लगाया है कि मौलवी ने उसके एक फोटो खींच ली थी और उसे वायरल करने की धमकी देकर उसके साथ छेड़खानी करता था। पीड़िता के भाई का कहना है कि मौलवी के मोबाइल से हजारों अश्लील फोटोज वीडियोज मिले हैं। ये मौलवी तो सारे यौन शोषण में पारंगत हैं। पुलिस गिरफ्त में मौलवी शहादत हुसैन। वैसे भी इन किताबों को ही तो पढ़ते हैं ये पोर्नोग्राफी, तो ऐसे ही तो बनेंगे, इसी में नंबर वन पे हैं ये। बिहार के नवादा जिले में मदरसे के एक मौलवी को नाबालिग छात्रा से छेड़खानी के आरोप में गिरफ्तार किया है। मौलवी की पहचान शहादत हुसैन के तौर पर हुई है। उसी पर नाबालिग बच्ची के साथ अश्लील हरकत करने और वीडियो बनाकर ब्लैकमेल करने का आरोप है। मामला कौवाकोल थाना क्षेत्र के मदरसा नूरी मस्जिद का है। आरोपित मौलवी करीब तीन साल से यहां पढ़ा रहा था। पीड़ित छात्रा ने आरोप लगाया कि मौलवी ने उसकी एक फोटो खींच ली थी और उसे वायरल करने की धमकी देकर उसके साथ छेड़खानी करता था। पीड़िता ने आरोप लगाया कि मौलवी ने मदरसे में भी उसके साथ छेड़खानी की थी।
वहीं पीड़िता के भाई का कहना है कि मौलवी छह अलग अलग सिम कार्ड रखता था और उसके मोबाइल से हजारों अश्लील फोटोज और वीडियोज मिले हैं। मामले में पकरी बरावां के एसडीपी महेश चौधरी ने कहा कि कौवाकोल थाने में एक शिकायत मिली थी कि एक मदरसा शिक्षक नाबालिग छात्राओं का अश्लील वीडियो बनाता था और उन्हें ब्लैकमेल करता था। आरोपित को गिरफ्तार कर लिया गया है। साथ ही पॉक्सो एक्ट की संबंधित धाराओं के तहत मामला दर्ज किया गया है। मामले में संबंध में जांच जारी है। अगली न्यूज़ है मुस्लिम भीड़, आरफा बहन और मजहब, उर्दू नहीं हिंदी में बोलो। हल्द्वानी में जमीन कब्जाए लोगों को पत्रकार ने दी ट्रेनिंग, बोला द वायर पर आएगा। पूरी तरह से ट्रेनिंग पा चुकी भीड़ की पुकार में महिले महिला, बच्चे, गर्भवती महिला, मानवता सब शब्द घुसाए गए हैं। इसके बाद कथित पत्रकार भीड़ को शाबाशी भी देता है। द वायर इसे पब्लिश करने का वादा भी करता है। तो ये लोग जानबूझ के ऐसे वर्ड्स ठूंसते हैं जैसे मानवता शब्द, ये शब्द, वो शब्द, तो ये लोग बहुत तेज़ हैं। द वायर जो है वो इस तरह से लोगों को कोच कर रहा था कि आप क्या-क्या बोलें। हल्द्वानी में सरकारी जमीन कब्जा कर मुफ्त में रह रहे लोगों के लिए वामपंथी मीडिया लामबंदी में जुट गया है। एक जगह भीड़ को जमा करके उसने रोने धोने वाला वीडियो बार बार चलाया जा रहे हैं। मानवता की दुहाई देकर सरकार से ही मुफ्त में और सुविधाएं देने की अपील जारी है। भीड़ कहाँ से आ रही है, कौन क्या बोल रहा है, इससे किससे क्या पूछा जा रहा है, इन सब की जांच पड़ताल के लिए ऑप इंडिया पहुंची ग्राउंड पर। हल्द्वानी के वन भूलपुरा इलाके की जिन गलियों के वीडियो वायरल किए गए, वहां पहुंचने पर हमें विरोध प्रदर्शन वाले भीड़ गायब दिखी। सामान्य चहल पहल थी, बहुत आश्चर्य हुआ। गलियों के समय बिताने पर असल बात का पता चल गया। अपने वामपंथी की मीडिया आने पर 150 की भीड़ जमा हो जाती थी। इसके अलावा अन्य मीडिया के सामने यहाँ के लोग कुछ नहीं बोलते, ना ही भीड़ लगाते। इन्हीं गलियों में घूमते आठ दस लोगों की भीड़ एक जगह मुझे दिख गई। उत्सुकता हुई तो मैं भी शामिल हो गया उस भीड़ में। मोबाइल कैमरा लेकिन चालू कर लिया था। यहाँ एक आदमी था जो लोगों को कुछ समझा रहा था। ठंड से बचने के लिए भूरे रंग की टोपी पहना यह शख्स लोगों से अरफा खानम शेरवानी का नाम लेकर कुछ कह रहा था। आरफा के मजहब से इस भीड़ के मजहब को जोड़ रहा था। आरफा कितना अच्छा बोलती है यह कहकर लोगों से बोलने की अपील कर रहा था। हल्द्वानी, अगली न्यूज़ है हल्द्वानी के धरना प्रदर्शन में बच्चों का इस्तेमाल। मदरसे के हाफिज से लेकर लोकल नेता तक सबकी पोल बच्चों ने ही खोली। हल्द्वानी के बनभूलपुरा के अवैध कब्जे वाले स्थानों पर घूमते हुए हम रेल की पटरियों के पास खेलते बच्चों से मिले। खेल में मग्न बच्चों से हमने प्रदर्शन के बारे में सवाल किया। इस दौरान बच्चों ने कई चौंकाने वाली बातें बताई। एक बच्चे ने माना कि बच्चों को मदरसे का ड्रेस पहनाकर धरने में शामिल करवाया गया था।
तो ये देखो बच्चों को मदरसे का ड्रेस पहनवा पहनवा के यहाँ पर बच्चों का इस्तेमाल कर रहे हैं ये लोग, राजनीति खेल रहे हैं, अवैध कब्जा जमा लिया है। अगली न्यूज़ है, सम्मेद शिखर जी रहेगा सिर्फ तीर्थ स्थान, पर्यटन स्थल नहीं बनेगा। मोदी सरकार ने मानी जैन समाज की मांग, झारखंड सरकार के फैसले पर रोक। पर्यावरण मंत्रालय ने झारखंड सरकार को यह भी कहा कि पारसनाथ पर्वत के क्षेत्र के इलाके में शराब एवं मांसाहारी खाद्य पदार्थों की उपभोग एवं बिक्री पर प्रतिबंध को कड़ाई से लागू करें। समेत शिखर जी जैन धर्म का सबसे पवित्र और पूजनीय तीर्थ स्थल है और मंत्रालय जैन समुदाय के साथ साथ पूरे देश के लिए इसकी पवित्रता और महत्व को स्वीकार करता है। तो चलो ये तो अच्छा हुआ। इतनी ही न्यूज़ मैंने सिलेक्ट करी है पढ़ने के लिए। तो अब जो है ना मैं वो उस पर आती हूँ, जो वफा सुल्तान की किताब है, हमने देखा था अब तक के चार चैप्टर हम उसके पढ़ चुके हैं और कैसे उसने जो है वहाँ पर एक यूनिवर्सिटी में, अलेप्पो यूनिवर्सिटी में उसने ज्वाइन कर लिया था। अब आज का आगे चलते हैं, the nature of God in Islam, पांचवा चैप्टर है ये। <clears throat> तो इसमें ये बताता है कि Islam में खुदा, Islam का खुदा का कैसा नेचर है, किस प्रकार का ये खुदा है। तो मैं थोड़ा सा पढ़ूंगी अपने मन में, फिर मैं आपको उसका हिंदी में अनुवाद बताऊंगी। वैसे मैंने पूरी किताब बहुत पहले पढ़ी थी, पर उसको समय हो गया है। तो ये कह रही है कि हम जो वो जो राक्षस की कहानी थी जो पर्वत पे बैठा हुआ था, ओगर बोलती है उसको, तो वो जब हम उसके बारे में जानना चाहें तो हमें उसके पहले के बारे में जानना पड़ेगा। किसी भी चीज़ को जानने से पहले उसकी वहाँ पर सोशल, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक सिचुएशन क्या है वो जाननी चाहिए पड़ेगी हमें Arab ओं की जो Islam के पहले थे, तब हमें यहाँ के जो खुदा है Islam का उसके बारे में ज़्यादा पता चलेगा। तो ये कहती है कि जो लोग ऐसी जगहों पर रहते हैं जैसे रेगिस्तान है जहाँ पर कोई भी नहीं रहता और वहाँ पर उनको पता नहीं है कि अगला क्या है। अभी आपने देखा होगा कि यहाँ पर भी, जैसे मैं दिल्ली में रहती थी तो ग्रेटर नोएडा वगैरह जो जो जगह डेवलप हो रही होती है तो लोगों को लगता है अच्छा यहाँ पर क्या है, यहाँ पर तो बड़ा फियर रहता है और वहाँ पर चोरी चकारियाँ भी ज़्यादा होती हैं, लूट मार ज़्यादा होती है और क्राइम्स ज़्यादा कमिट होते हैं न्यूली डेवलप्ड एरिया में, ये हमें पता है।
तो अभी है यहाँ पर चलते हैं कि Arab में Islam आने से पहले क्या था, सब तरफ रेगिस्तान था, लोगों में भय था और फियर ऑफ अननोन था, क्योंकि लोगों को पता नहीं है अब अगले में क्या होने वाला है, इसलिए लोग भय में रहते थे। और अगर कोई भी ह्यूमन इमोशन होता था तो वो हमारे जैसे किसी चीज़ का भय हो जाए तो वो हमारी बुद्धि को नष्ट कर देता है, हम, हमारी मेंटल कैपेसिटी को नष्ट कर देता है, वैसे ही कर, करता था। और वहाँ पर लोग जो हैं उनको सबसे बड़ी नी, नीड होती थी। अगर आप मास्लो's हायरार्की थ्योरी देखें तो सबसे पहले नीड है क्या, नीचे की सिक्योरिटी की। तो इनको सबसे पहले सिक्योरिटी की नीड होती थी। तो यहाँ पर जो रेगिस्तान में लोग थे वो लोग जो है ना सिक्योर फील नहीं करते थे, क्योंकि उनके पास शक्ति नहीं थी, एक ही शक्ति थी। तो वहाँ पर कई लोग जो हैं एक दूसरे पर लूट माट कर लूटपाट करते थे और शक्ति बढ़ाने का तरीका था अपने कबीले को और थोड़ा मजबूत बनाना। और फिर वो जो जो कबीला थोड़ा वैसा होता था कमजोर, उसको जो है लूट लेना। तो फिर ये लिखती है कि जो Arab थे वो अपनी लिंग्विस्टिक नॉलेज के लिए और वो बहुत अच्छा एक्सप्रेस कर पाते थे, तो वो बहुत प्रसिद्ध हो गए अपनी पोएम्स के लिए, अपनी कहानियों के लिए, लिटरेचर के लिए, क्योंकि ये लोग अच्छा लिखने लग गए। लेकिन जैसे कि इनका भय भी था ना अंदर, इनकी कविताओं में भय जो है आप आसानी से समझ सकते हैं अगर आप इनकी कविताएं देखें तो। और ये लोग तलवार वगैरह भी रखते थे उनको शार्प करके, क्योंकि क्योंकि ये लोग डरते थे। ऐसे ही दहशत के माहौल में Islam का जन्म हुआ। तो इन लोगों ने जो भय था इसके बीच में Islam का जन्म हुआ। तो वो जो राक्षस की कहानी इसने पहले चैप्टर में बताई थी कि जो पर्वत के ऊपर बैठा राक्षस था जो सबको डराता था, तो ऐसे ही यहाँ पर भय का एक राक्षस इन लोगों ने क्रिएट किया अपनी इमेजिनेशन से कि ये एक अल्लाह नाम का जो है, इसमें इसने क्लियरली अभी लिखा नहीं, आगे लिखेगी कि इन्होंने इस तरह का एक वो क्रिएट किया एक राक्षस जो ऊपर बैठ के तुम्हारे को कंट्रोल करता है, और इन्होंने उस राक्षस को अपनी कंप्लीट पावर दे दी।
और फिर इन्होंने इस राक्षस को खुद क्रिएट किया जो ऊपर बैठ के सबको कंट्रोल कर रहा है और फिर इसके बाद उसको उससे हम अपने आप को क्रिएट करवाया। यानी कि हम लोगों ने ही इस को क्रिएट किया इस राक्षस को और फिर उस राक्षस से अपने आप को क्रिएट करवाया। और कि वो जो है वो और इस राक्षस को प्रोटेक्ट करने के लिए इन्होंने इसके आसपास एक लोहे के वो लगा दिए फेंस और कोई भी इस जो इस लोहे के फेंस के पास आएगा उसकी उसकी गर्दन ये लोग रेत देंगे। और कोई भी इसके पास अभी तक नहीं आ पाया इस राक्षस के पास, क्योंकि इसके इसका जो लोहे का गेट लगा है इसके पास तक कोई भी नहीं आ पाया आज तक, क्योंकि उनको मृत्यु के घाट ये उतार देते हैं। ये वफा सुल्तान की किताब है आ, के बारे में लिखा है the courageous woman who inflamed the Muslim world speaks out against the evils of Islam. तो अम, फिर ये कहती है कि जब ये छोटी थी तो बचपन में जो कहानियाँ सुनती थी तो राक्षस हर कहानी में होता था। और इसको याद है जब ये छोटी होती थी तो ये सारे लोग अपनी नानी को घेर कर बैठते थे और वो अक्सर उनको एक कहानी सुनाती थी एक बहुत सुंदर छोटी लड़की की जो एक अकेली रहती थी एक कैवर्न में। मतलब मुझे नहीं पता कैवर्न को क्या बोलेंगे। कुटिया कोई समझ लो, कोई घर में एक एक खंडर टाइप घर में जिस जहाँ कोई नहीं आता था, डेजर्टेड था वो। और वहाँ पर रोज शाम को एक बहुत बड़ा राक्षस जो है वो आता था। ये कैवर्न एक वो थी गुफा, एक एक त्यागी हुई सुनसान गुफा थी जहाँ पर एक बहुत सुंदर लड़की रहती थी, छोटी सी। तो उसके यहाँ हर शाम को एक राक्षस आता था जो बड़ी ज़ोर से चिल्लाता था उसकी गुफा के बाहर खड़े होके कि अपना हाथ दो ताकि मैं तुम्हारा खून पी सकूँ और उसको आधे में तोड़ दूँ तुम्हारे हाथ को। और फिर वो छोटी लड़की अपना हाथ फैलाती थी आगे और जो है वो उसके हाथ से उतना खून पी लेता था जितना कि उसको शाम को मतलब खा भोजन हो जाए उसका, और फिर वो अगले दिन फिर आ जाता था। तो तो ये सोचती है, अब जब ये वहाँ से दूर चली गई है उस गांव से और उन कहानियों से, तो ये अक्सर सोचती है कि उसकी नानी ये वाली कहानी क्यों सुनाती थी।
कि एक राक्षस जो है हर रोज़ आता था छोटी लड़की का खून चूसने। तो क्या ये सिंबॉलिक कहानी है कि नाना जो है नानी को तंग करता था और परहैप्स नानी सोचती थी कि वो वो ब्यूटीफुल छोटी लड़की नानी है और ये नाना जो है राक्षस है जो हर रोज़ आता है। इसको अभी तक याद है कि ये कैसे दहशत में हो जाती थी और ये वाली जब ये छोटी थी तो ये कहानी सुन के दहशत में आ जाती थी। और ये सोचती, ये इमेजिन करती थी कि इसका अपना पिता भी एक और भी बड़ा राक्षस है जो इस वाले राक्षस जो नानी कहानी सुनाती है उस वाले राक्षस को जो है वो आ, मार देगा। तो ये कहती है कि अपने प्रोटेक्शन के लिए इसने और भी बड़े राक्षस की को इमेजिन किया जो कि इसका पिता हो है इसने करना पड़ा। उस राक्षस से प्रोटेक्शन पाने के लिए इसको एक और राक्षस का निर्माण करना पड़ा अपने पिता के रूप में क्योंकि नहीं तो बचने का कोई उपाय नहीं था कि अगर वो राक्षस आ जाता जो इसका खून चूसने के लिए इसका हाथ माँगता तो इसलिए इसको एक राक्षस और बड़ा जो है निर्माण करना पड़ा और ये अपने पिता को ही राक्षस और भी बड़ा मानने लगी। तो यहाँ जो Arab का रेगिस्तान था वहाँ भी लोग जो है बचने के लिए कि कैसे वो इस जो है राक्षस से बचे हैं, ये कैसे अपने फियर्स को ओवरकम करने के लिए कोई ना कोई प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म यूज़ करते थे। जैसे इसने खुद करा प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म की अपने पिता को एक राक्षस की तरह इमेजिन किया कि वो और भी बड़ा राक्षस है इसलिए वो उसको आने नहीं देगा उस उस वाले राक्षस को जो आके हाथ का खून पीता था। तो इसी तरह जो Arab के लोग थे वो भी कोई ना कोई प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म यूज़ करते थे ताकि उनके जीवन में से इस तरह का भय, जो अननोन का भय और दूसरे लोगों का भय निकल जाए। जो Arab देश के वासी थे उस रेगिस्तान के, उन्होंने अपने नए गॉड को 99 विशेषण दिए और वो सारे विशेषण जो है वो जितने मजहब Islam से पहले आए थे वहाँ से चुराए हुए थे, ताकि वो इस्टेब्लिश कर सकें कि ये जो नया इन्होंने एक खुदा जैसा बनाया अपना बड़ा राक्षस, जो Arab के लोग थे उन्होंने इस तरह का गॉड इन्वेंट किया जो कि जिसके कि 99 विशेषण जो हैं और धर्मों में से चुराए हुए थे ताकि वो उसकी दिव्यता को इस्टेब्लिश कर सकें और लेकिन उसको और दूसरे ईश्वरों से भिन्न कर सकें।
और इसका इनका जो खुदा था उसकी रिपंगनेंट क्वालिटीज थी, मतलब कि बे बुरी क्वालिटीज थी जो कि और ईश्वरों में नहीं थी, लेकिन उसकी जो अच्छी क्वालिटीज थी वो सारी दूसरों के भगवानों की भी थी। और ये लोग अपने खुदा को एक विशेषण देते हैं द हार्मर, यानी कि जो नुकसान करने वाला है। तो यानी कि खुदा जो है वो सबका नुकसान करने वाला है, ये भी इन्होंने एक विशेषण दिया था। तो क्या ये वफा सुल्तान पूछती है, तो क्या ये रीजनेबल बात है कि जो खुदा है वो नुकसान करे किसी का? लेकिन फिर भी ये एक ऐसी चीज़ है जिससे कि मुसलमान बड़ा गर्व महसूस करते हैं ये कहने में कि खुदा जो है वो, अल्लाह जो है वो नुकसान करता है तुम्हारा, नुकसान कर सकता है। और जितना गर्व वो द मर्सीफुल या बड़ा रहमत आलमीन या बड़ा धैर्य वाला या बड़ा सबडूअर या बड़ा आ, मतलब सबडूअर मतलब कि किसी चीज़ को दबाने वाला या कंपेल मतलब कंपेल करने वाला, मतलब मजबूर करने वाला, या फिर इम्पीरियस है, या फिर तुमको ह्यूमिलिएट करने वाला, या फिर तुम्हारा भरण पोषण करने वाला, या तुम्हें मृत्यु लाने वाला, इस तरह के इन ये लोग जिसमें प्राइड महसूस करते थे, उतना ही प्राइड नुकसान करने वाला या एवेंजर या दूसरों का आ, का आ, सबसे ऊपर द मोस्ट हाई और द एवेंजर मतलब सबके उसका रिवेंज लेने वाला, सबके नुकसानों का और सबसे ज़्यादा रक्षण करने वाला, ये सारे में जितना गर्व लेते थे उतना नुकसान करने वाला, इस तरह की आ, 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 विशेषणों में भी ये लोग उतना ही गर्व महसूस करते थे। लेकिन ये वफा सुल्तान कहती है कि जब भी मैं इन सारी बातों के बारे में किसी भी मुसलमान से बात करती हूँ तो 10 मिनट के अंदर जो है वो उसका डायलॉग जो है वो एक लड़ाई में बदल जाता है। और वो लोग जो है वो कभी भी नेगेटिव बातों जो इनके विशेषण हैं, जैसे ये लोग विशेषण देते हैं कि अरे द ब्रिंगर ऑफ डेथ है, वो तो नुकसान करने वाला है, अगर ये वाली बातों पर आप बातचीत करोगे तो वो कभी भी उसको जस्टिफाई नहीं कर पाते और मामला और भी वर्स कर देते हैं। Uh, Muslims justify portraying God as the harmer because they believe such a portrayal is necessary in order to strike fear into people's hearts. तो यानी कि uh, सबसे नुकसान करने वाला अल्लाह है, ऐसा कहने से लोगों के दिलों में दहशत आ सकती है, तो इसलिए वो जो है जो गॉड के जो वो हैं बातें, उनको अक्षरशः फॉलो करेंगे, मतलब बहुत ही ओबीडियंट होंगे और उसको अल्लाह के फरमान को कभी मतलब हमेशा ही मानेंगे अक्षरशः। इसलिए उनके दिलों में फियर पैदा करने के लिए वो ऐसी बातें कहते हैं कि अल्लाह सबसे बड़ा हार्मर है। और जब भी कोई आदमी जो है वो ये बिलीव करेगा कि कि जो अल्लाह है वो हार्म कर सकता है, तो फिर वो जो है कभी उसको डिसोबे नहीं करेगा, उसके आज्ञा का जो है वो कभी अवहेलना नहीं करेगा ताकि उसका कभी नुकसान ना हो। तो फिर ये कहती है कि एक दिन इसने जो है एक कॉमन ग्राउंड, जैसे हम कभी किसी से बात करें तो हम एक कॉमन ग्राउंड जो है एस्टेब्लिश कर लेते हैं जिससे कि हम लोग उस बात पर बात कर सकें। तो इसने एक मुस्लिम रीडर जो थी, जो, जो कि लंदन ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की ग्रेजुएट थी, उसके साथ इसने बहुत सारी ईमेल करस्पॉन्डेंस करी। तो उसने एक बार उस इसको लिखा कि क्या तुम डिनाई कर सकती हो कि जो अल्लाह है वो हार्म जो है वो कॉज कर सकता है, क्या तुम इसकी वो उसके अंदर क्षमता है नुकसान करने की, क्या तुम इस बात को डिनाई कर सकती हो? तो क्या वो पूरे संसार को ही नहीं डिस्ट्रॉय कर सकता? क्या उसमें मतलब इतनी शक्ति नहीं है कि वो पूरे संसार को ही मिटा दे? और फिर वो कहती है what's wrong with proclaiming his destructive powers, इसमें हर्जी क्या है कि अगर हम ऐसा कहें कि अल्लाह जो है उसके अंदर डिस्ट्रक्टिव पावर्स हैं, क्या ये ज़रूरी नहीं है? क्योंकि इससे लोग रुकेंगे, जो है वो लाइन क्रॉस नहीं करेंगे और उसके आज्ञा की अवहेलना नहीं करेंगे। तो वफा कहती है कि मैंने उसको जवाब दिया कि एक फादर के अंदर ये एबिलिटी होती है कि वो अपने बच्चे का नुकसान कर सकता है जब वो उसको जब उसकी आज्ञा का पालन नहीं करता कोई उसका बच्चा, तो वो उसके अंदर इतनी क्षमता होती है कि वो उसको हार्म कर सके, लेकिन क्या वो ऐसा करता है? क्या ये अच्छा तरीका है अपने बच्चों को एजुकेट करने का कि भाई हम अपने बच्चों को ये सिखाने के लिए कि तुम बाउंड्रीज को पावर मत करो, तो क्या हम उनको ये कहें? फिर वो ऑक्सफोर्ड ग्रेजुएट ने उसको कहा कि इसका इससे कोई कंपैरिजन नहीं है, ये तो हमें पता ही है मुसलमानों से बहस करने से कोई फ़ायदा नहीं होता। तो उस लड़की ने इस वफा सुल्तान को जवाब दिया कि भाई ये तो कोई कंपैरिजन नहीं है कि जो डिफरेंस है between God's power and that of a human being is much greater than the difference between the father and his son. कि जो ईश्वर की सत्ता है और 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 इंसान की सत्ता है, इनके बीच का जो भेद है वो कहीं ज़्यादा बड़ा है एक पिता और पिता और पुत्र के बीच का भेद से। तो फिर वफा कहती है कि but shouldn't God's wisdom mercy and love surpass the wisdom mercy and love of a father कि भाई हाँ भेद तो है लेकिन देखो ईश्वर तो मतलब जो अल्लाह है वो तो और भी ज़्यादा जो है जानी और बड़ा मर्सीफुल और उसका प्यार तो और भी ज़्यादा होना चाहिए पिता के प्यार से। तो फिर ये एक्सचेंज जो ये लोग ईमेल से करते थे वो एक लड़ाई में बदल गया और ये जो है वहाँ से चिल्लाने के बोलने लगी जो ग्रेजुएट थी ऑक्सफोर्ड की, वहाँ से उसको बोलने लगी तुम तो मिसगाइडेड अनबिलीवर हो, तुम तो भटकी हुई भटकी हुई हो काफिर मतलब अनबिलीवर एंड अपोस्टेट की तुमने जो है वो क्या बोलते हैं इसको अपोस्टेट को हिंदी में वो माँ से वर्ड है ना, मैं भूल गई कि जो लोग Islam में आते हैं फिर Islam को छोड़ जाते हैं, तो मतलब कि ये Islam को छोड़ने वाली है और इसको तो इसकी तो सजाए मौत होनी चाहिए। इस तरह कहने लग गई वो। <clears throat> यानी ऑक्सफोर्ड में पढ़ के भी इनका दिमाग जो है वो सही नहीं हुआ और ये रीजनिंग नहीं कर सकते किसी से। अम, अब अगर ये वफा लिखती है आगे कि अगर आप अपने बच्चे को सिखाएं ईश्वर मतलब अल्लाह के बारे में और उसके विशेषणों के बारे में और उसको बताएं कि वो एक अवेंजर है, यानी कि वो अम, लोगों की जो बुरे काम हैं उनको अवेंज करता है, एक कंपेलर है मतलब लोगों को परसुएट करता है, इम्पीरियस है उसको कोई भेद नहीं सकता, जो वन हु सबड्यूज जो दूसरों को दबा सकता है, आ, लेकिन फिर वो उनको भरण पोषण भी करता है। तो आ, फिर तुमने उस बच्चे को क्या दे आ, क्या कर दिया बच्चे के साथ? तुमने उसको एक वेंजफुल, एक टायरनिकल मतलब कि जिस जो ऐसा व्यक्ति जो अपना बड़ा पावर यूज करता हो बुरे बुरे तरीके से, और वेंजफुल मतलब हर बात में बदला निकालने वाला, और ओवर बियरिंग पर्सन की मतलब जो दूसरे के ऊपर छा जाए उसके ऊपर, इस तरह का तुमने उसको बना दिया। पर जो भरण पोषण भी करता हो, यानी भरण पोषण तो करता है पर तुमने उस बच्चे को ये शिक्षा दी कि उसको शिक्षा देकर ऐसा बना दिया कि वो बात बात में बदला ले, वो बड़ा अपनी पावर को अब्यूज करे और दूसरे के ऊपर छा जाए, लेकिन फिर उसका भरण पोषण भी करे। लेकिन तुमने ये सब किस कीमत पे किया?
अम, लोग देखते हैं अपने अल्लाह को एक आइडियल के रूप में और उसको कॉन्शियसली और अनकॉन्शियसली जो है अपने अंदर जो है मर्ज करते हैं कि भाई अल्लाह के साथ। जब हम ये अपने आप को समझाते हैं कि जो अल्लाह है वो वेंजफुल है, यानी कि बात बात में बदला लेता है, तो फिर हम ये जस्टिफाई कर लेते हैं कि ठीक है हम भी ब, बनते हैं तो इस ये अच्छी बात है, क्योंकि हमारा हमारा जो अंदर का नेचर है वो हम अल्लाह से एक हो जाना चाहते हैं, मतलब जो गॉड है हम उसके साथ यूनियन चाहते हैं। तो फिर जब गॉड ही इस हर बात में बदला ले रहा है तो हम भी ऐसे ही बन जाएंगे। और मुसलमानों के साथ आर्गुमेंट जो है बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है अगर आप उनको ये कन्विंस करने की कोशिश करें कि आ, कि गॉड जो है वो मर्सीफुल भी है, वो तो बड़ा धैर्य वाला भी है और बड़ा फोरबियरिंग भी है, तो तब बड़ा कॉम्प्लिकेट हो जाता है। क्योंकि अगर ये लोग इस तरह से बात करें और अगर आप साथ में ये भी कह दो पर वो तो रहमत आलमीन है, वो तो बड़ा धैर्यवान है, वो तो बड़ा पेशेंस वाला है। तो अब ये बताती कि एक बार इसने एक मुस्लिम डॉक्टर से पूछा जो कि साइकेट्रिस्ट था, उसका स्पेशलाइजेशन साइकेट्री में था, कि आप अपने बच्चे को, अपने बेटे को ये कैसे एक साथ सिखा सकते हो कि जो अल्लाह है वो रहमत आलमीन भी है पर वो बदले भी लेता है। मतलब दो अपोजिट बात एक साथ कैसे सिखा सकते हो? क्या ऐसी टीचिंग आप अपने बच्चे को दोगे तो आप उसकी पर्सनैलिटी को स्प्लिट नहीं कर दोगे और उस बच्चे को कंफ्यूज नहीं कर दोगे? तो साइकेट्रिस्ट बोला नहीं, मैं उसको सिखाता हूँ कि जो अल्लाह है वो रहमत आलमीन है अपने बिलीवर्स के साथ, यानी कि जो उस पर विश्वास करते हैं उनके साथ तो वह रहमत आलमीन है और बदले लेता है काफिरों के साथ। तो इसमें मुझे कोई कॉन्ट्रडिक्शन नहीं दिखता। पर इसने मानवता में तो दो तरह के मनुष्य बना दिए, एक बिलीवर और एक नॉन बिलीवर। फिर वफा कहती है मैंने उससे दोबारा पूछा कि तुम उसको कैसे सिखाते हो अपने बेटे को कि कौन से बिलीवर हैं और कौन से नॉन बिलीवर हैं, कि कि किनके साथ जो है वो अल्लाह जो है वो बड़ा रहमत आलमीन होगा और किनके साथ वो बदले लेगा। तो फिर वो बड़ा खुश होता हुआ बोला कि अरे बिलीवर तो वो है जो जो अल्लाह में और उसके नबी में विश्वास करता है और कयामत के दिन पे विश्वास करता है।
फिर वफ़ा ने बोला कि अच्छा तो तुम्हारा अगर बेटा अगर कोई सिविलियन प्लेन हो जिसमें कि पैसेंजर पूरे भरे हुए हों और उसको हाईजैक कर ले और उसको एक मीनार के साथ लड़वा दे और वहाँ पर तीन हज़ार काफिरों को मार दे, तो फिर तो वो जो है कोई भी चीज़ ऐसी नहीं करेगा जो कि अल्लाह की बाउंड्री के बाहर हो और उन, उन्होंने जो सिखाया है उसके बाहर हो। तो क्या ये भेद है बिलीवर और नॉन बिलीवर का? तो फिर वो बड़ी ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगा आदमी साइकेट्रिस्ट, और फिर वो एक बहुत ज़ोर का आर्ग्यूमेंट करने लगा और फिर इस इसको वफ़ा सुल्तान पे ब्लास्फेमी, Apostasy और और कि नबी और अल्लाह के जो शत्रु हैं उनके प्रति सिंपैथी की भावना है तुम्हारे अंदर, ऐसे ऐसे आरोप लगाने लगा। तो वफ़ा कहती है कि जब आप एक ऐसे एनवायरनमेंट में रहते हैं जहाँ पर आपको आगे का नहीं पता, अननोन है सब कुछ, तो फिर आपको एक भय सा हो जाता है जो कि आपको कोई भी चीज़ करने में, कोई भी एक्शन लेने में जो है रो रोकता है। मतलब कि आप ऐसे हो जाते हो कि आप कोई भी एक्शन नहीं ले पाते क्योंकि भय आपके अंदर समा गया है। तो Islam जो है इसी भय का आंसर देने के लिए आया, क्योंकि लोग जो उस एनवायरनमेंट में रहते थे उनको जो है अननोन के प्रति भय था, और Islam ने जो है जो भी चीज़ अननोन थी उसके खिलाफ लड़ाई की। और कैसे लड़ाई की कि भाई हम फियर को अवॉइड करेंगे, जो भी आ, जो भय है उस उसको हम उस पर बात ही नहीं करेंगे। ये नहीं कि सामना कैसे करेंगे, बल्कि उस पर बात ही नहीं करेंगे। मुसलमान जो है वो एक भयभीत आदमी है और अपने भय को दूर करने का जो है उसका सलूशन यही है कि वो उससे दूर रहता है। तो वो भय जो है वो अल्लाह है इसका, उससे मतलब दूर रहना ही इसका वो है। इसीलिए ये लोग कहते हैं इस पे इस बारे में बात मत करो। Everything he distrust frightens him, जिस पर भी वो विश्वास नहीं कर पाता वो चीज़ उसको भय सताता है, और जिस पर भी वो भय करता है उसको वो अवॉइड करता है। अब ये भी एक कारण था Muhammad का छोटी छोटी लड़कियों को लेना, क्योंकि वो बड़ी वाली और विमेन पर विश्वास नहीं करता था। उसको लगता था कि ये जो छोटे बच्चे हैं इन पर विश्वास करा जा सकता है और बड़े लोगों पर नहीं करा जा सकता, क्योंकि वो खुद भी तो मक्कार था, तो वो उसी तरह से सोचता था।
अब ये कहती है कि मुसलमान जो है उसकी एजुकेशन जो है उसने उसको हर चीज़ के प्रति शक्की बना दिया है, हर चीज़ पे शक करता है। और इसकी एजुकेशन ने उसको ऐसा बना दिया है कि वो अब सत्य जान नहीं पाता जो है वो जिनके ऊपर वो डिस्ट्रस्ट करता है, शक करता है, उन पर सच भी जानने की क्षमता नहीं रह गई है उसमें। अब ये कहती है कि जो मेन सोर्स है कि किस किस वजह से जो है वो भय उत्पन्न हुआ जिसमें कि Islam इमर्ज हुआ, ये चीज़ नहीं पता कि किस भय के परिणाम स्वरूप Islam ने जन्म लिया, ये नहीं पता। और क्योंकि हर नई चीज़ जो है वो एक अननोन होती है, इसलिए Islam जो है उसने रिफ्यूज़ कर दिया कि भाई कोई भी चीज़ नई से हम नहीं संबंध रखेंगे और उन्होंने विड्रॉ कर लिया, मतलब कि कोई नई चीज़ों से वो नहीं वो होते आकर्षित, बल्कि नई चीज़ों से दूर हटते हैं, उससे पीछे हो जाते हैं। Islam की चाहे वो टीचिंग्स हों, उसका तरीका हो सोचने का या उसका वे ऑफ लाइफ हो, वो एक जेल में बंद व्यक्ति की तरह है जिसने कि चौदह सेंचुरी से जो है जिसके दरवाजे नहीं खुले हैं। ये एग्जैक्टली उस तरह है जैसे कि एक आदमी एक झोंपड़ी में रहता है एक जंगल के बीच में। वो झोंपड़ी एक Islam है और जो जंगल है वो अननोन है। तो अब इस भय से को अवॉइड करने के लिए इस आदमी ने ताला लगा लिया है अपनी झोंपड़ी का हर जगह से और वो जो है कहीं पर भी इस जंगल में निकलना नहीं चाहता, अपनी झोंपड़ी में कैद रहना चाहता है जंगल में। इसी तरह मुसलमान जो है पूरे संसार को जो उसके सामने है इसी तरह ट्रीट करता है जैसे कि वो आदमी जो झोंपड़ी में रहता है एक जंगल में। वो इस पूरे संसार से डरता है। उसकी जो भी एजुकेशन है उसने उसको कुछ भी एंकरेज नहीं किया कि वो ऐसे स्किल्स डेवलप कर ले कि भाई वो इस दुनिया की गहराई में उतर सके और उसको समझ सके। इसके उलट उसकी एजुकेशन ने तो उसको और भी ज़्यादा डरा दिया है अपने आसपास के से और उसको शक्की बना दिया है आसपास के लोगों से और उसको एक चेतावनी भी दी है उस ईवल की जो कि दुनिया में इतना इतना ज़्यादा ईवल है कि उस ये उसको कन्विंस कर दिया है कि दुनिया में बहुत ईवल है और उसे अपने अंदर वहाँ पर सेफ रहना अपनी झोंपड़ी में।
अब ये कहती है कि रिलेशनशिप जो Islam की है और उसके मानने वालों की है और जो बाकी संसार की है, as ex exemplified by all other religions on the other is, तो सारे रिलीजन ये मानते हैं कि ये जो Islam की और उसके बिलीवर्स की रिलेशनशिप है ये कि ये शक और भय के ऊपर स्थित है। इनकी Islam जो है वो भय और शक के ऊपर इसका फाउंडेशन है। ये वही रिलेशनशिप है जो एक बेदोइन कम्युनिटी और उनके रेगिस्तान के बीच में रिलेशनशिप होता है। ये वही रिलेशनशिप है जो कि भय और शक के ऊपर बसा हुआ है। और कोई भी ऐसा रिलेशनशिप जिसकी जड़ें जो हैं वो भय और शक पर हों तो वो एक हेल्दी रिलेशनशिप नहीं है और इसलिए वो कोई भी अपनी किसी पार्टी के राइट्स को नहीं देती हैं। और अपने आप की सुरक्षा के लिए Islam ने अपने आप को बाकी की दुनिया से बिल्कुल काट लिया है और एक बहुत बड़ा बैरियर लगा लिया और अपने आप को लॉक कर लिया है। इसने हर जो इनोवेशंस हैं, जो जितने भी आविष्कार हैं उनकी उनसे लड़ाई की, क्योंकि देखो अब चाहे धरती चपटी है, ये लोग मौलाना एक कह रहा था वीडियो में, ये मैं अपनी तरफ से बता रही हूँ, ये वफा की किताब में से नहीं बता रही, कि मौलाना जो है वो कह रहा था कि भाई देखो बेटा स्कूल में चाहे आप लिख लो कैसा भी, लेकिन आपको याद रहे कि धरती चपटी ही है। तो इस तरह ये लोग हर इनोवेशन से लड़ते हैं, उसके हर चीज़ पर डाउट करते हैं, उसकी लीगैलिटी पर डाउट करते हैं। और जो ये दुनिया के साथ जो भी रिलेशनशिप रखते हैं वो एग्रेशन की रखते हैं, म्यूचुअलिटी और रेसिप्रोसिटी की नहीं रखते कि भाई तुम और मैं आदान प्रदान, मतलब म्यूचुअल, हम एक एक दूसरे को रिस्पेक्ट दें, एक दूसरे को वैसा दर्जा दें, तुम मेरे लिए करो मैं तुम्हारे लिए, ऐसे नहीं करते, बल्कि उसको एग्रेशन से कैरेक्टर कैरेक्टराइज कर है इनका रिलेशनशिप बाकी दुनिया वालों से। जब से Islam आया तब से लेकर आज तक इसमें कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं आए हैं और कुछ जो भी चेंज आए हैं Islam में वो ऐसी जगहों से आए हैं outside the borders of the authority that the Muslim world has managed to impose on itself.
मतलब कि खास चेंज कोई आए नहीं है, वही आए हैं जो मुस्लिम वर्ल्ड को के उसमें बस में नहीं थे। अर्ली 1960s में one of the Christian families in our neighbourhood, इनके पड़ोस में एक क्रिश्चियन फैमिली रहती थी, एक वो टीवी लेकर आए, ये 1960s की बात है। वफा कहती है कि इसको याद है कि वहाँ के लोकल लोग जो थे वो इसके बारे में कैसी बात करने लगे और वो जो क्रिश्चियन फैमिली का हेड है उसको उसके ऊपर आरोप मढ़ने लगे कि देखो ये कैसे अपनी फैमिली को डिप्रेविटी में ले जा रहा है और इन लोगों ने बाध्य कर दिया उस क्रिश्चियन फैमिली को कि उनके नेबरहुड से वो चले जाएँ, क्योंकि उन्हें लगा कि उनके अपने बच्चे जो हैं उनका वेलफेयर और उनका मॉरल के बारे में कि उनके बच्चे बिगड़ जाएँगे, उनके टीनेजर्स बिगड़ जाएँगे। तो जो क्रिश्चियन फैमिली के घर में टीवी आया था उस फैमिली को ही इन्होंने वहाँ से दफा करवा दिया। स्प्रेड ऑफ टेलीविज़न फिर भी फैला, टेलीविज़न बहुत धीरे धीरे फैला। और अब ये कहती है कि आ, अब ये वो जमाना आ गया है कि मुस्लिम और कोई वेस्टर्न टेलीविज़न प्रोग्राम कोई कोई ऐसा वो नहीं है जो उसमें सऊदी शेख जो है जो इंजॉय ना कर रहा हो। अब ये यहाँ तक बात आ गई है। और ऐसे कई सैटेलाइट डिशेज हैं जो programs all over the world भेजते हैं, जो कि Islam ने बड़ी बड़ी लोगों को इन्वेड करके और बहुत अपने लिए जैसा एक कटघरा, कटघरा नहीं सॉरी, एक प्रिजन को क्या बोलेंगे, जेल जो एक Islam ने क्रिएट की थी, तो उसके ऊपर ऐसे कई सारे सैटेलाइट डिशेस लग गए हैं कि इनका जो जेल है वो टूट गया है एक तरह से, क्योंकि इंटरनेट इंटरनेट जब आया तो उसको वो परेशानियाँ नहीं हुई जो कि टेलीविज़न को हुई, और इसलिए इंटरनेट बड़ी फास्ट छा गया और बड़ा इन्फ्लुएंशियल हो गया। इसलिए जो लोग जो इस्लामिक वर्ल्ड को चेंज करना चाहते थे उन्होंने ये महसूस किया कि ये एक बहुत अच्छा टूल हो सकता है इंटरनेट, ताकि ये जो Islam की जो ऐसी मजबूत दीवारें हैं जिनको कोई भेद नहीं सकता, अभेद्य दीवारें हैं, उनको दस, उनको एक डेकेड के अंदर ही यानी दस वर्षों के अंदर ही हम भेद सकें। अब ये कहती है वफा सुल्तान की जब भी एक मुसलमान एक नॉन मुसलमान के साथ एक बात करता है, चाहे वो वॉलंटरी बातचीत हो, खुद से बातचीत हो या फिर कोई मजबूरन में बातचीत हो, मुसलमान हमेशा डिफेंसिव में रहेगा और वो, वो हमेशा इस बात जो अननोन एलिमेंट्स हैं रिलेशनशिप के उनके लिए हम हर वक्त तैयार रहता है वो डिफेंसिव मोड में।
क्यों ऐसा है? क्योंकि उसके दिमाग में भय है और शक है दूसरों के इंटेंशंस के लिए। अब आपको एक बात बताऊँ साइकोलॉजिकली, ये बात वफा सुल्तान की नहीं है, ये मैं अपनी तरफ से बता रही हूँ कि अ, अगर आप देखो कि साइकोलॉजी में ये कहा जाता है कि आप दूसरों के लिए जो सोचते हो एक्चुअली में आप खुद वैसे होते हो। तो चूंकि ये लोगों के इंटेंशंस प्योर नहीं होते, इसलिए ये हमेशा दूसरों पर शक करते हैं कि उनके इंटेंशंस प्योर नहीं है, इसलिए उनके प्रति इनको हमेशा भय रहता है। और इसीलिए अगर कोई मुसलमान और नॉन मुसलमान के बीच में कोई रिलेशनशिप हो जाए, चाहे वो कितनी ही बढ़िया क्यों ना हो और कितनी भी क्यों ना मजबूत हो, वो कभी ऐसी स्थिति तक नहीं पहुंच सकती जिसमें कि मुसलमान जो है उस पर ट्रस्ट कर ले और उसको सचमुच पसंद करे। अगर मुसलमान जो है वो ऐसी रिलेशनशिप ट्रस्ट वाली और ऐसी तभी प्राप्त कर सकता है जब दो सूरतों पे, या तो वो उसका अपना इंटरेस्ट प्रमोट कर रही हो कि वो जिस चीज़ में इंटरेस्टेड हो और वो चीज़ उससे हो रही हो, या फिर to harm the interest of the other, या फिर ऐसी रिलेशनशिप उनके साथ जमती है जिसमें कि वो दूसरे को नुकसान पहुंचा सकें, तब खाली ये दो बातों में उनकी बहुत अच्छी जम सकती है उनके साथ। जब भी ऐसी रिलेशनशिप एक मुसलमान और नॉन मुसलमान के बीच में हो जहां मुसलमान का या तो अपना फायदा हो रहा हो या फिर दूसरे का नुकसान हो रहा हो, वहां पर मुसलमान जो है उसके पास एक बहुत बढ़िया कला है अपनी भावनाओं को छुपाने की, यानी कि हिपोक्रेसी की, कि ऊपर से वो बहुत अच्छा बनेगा और अंदर से अपनी असली भावनाएं छुपा लेगा। अब वफा कहती है कि ये बहुत सारी डिबेट्स में, मतलब शाब्दिक युद्धों में अपने मुसलमान फ्रेंड्स के साथ इन्वॉल्व हो जाती थी, क्योंकि उनका जो है अमरीकी लोगों पर और अमेरिका के कल्चर के ऊपर बड़े उनके वैसे ओपिनियन होते थे और ये इसको बड़ा आश्चर्य होता था उनके बेकार के ओपिनियन और बड़े भयावह ओपिनियन सुन सुन के। उनको आ, उनको लगता था कि ये तो टावर जो वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के गिरे हैं तो उनके अंदर तो इतनी नफरत भरी हुई थी कि न केवल वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के वो बने बल्कि पूरा अमेरिका ही डिस्ट्रॉय हो जाना चाहिए। उनकी बातों से ऐसा लगता था कि उनके उनके अंदर की नफरत खाली वो जो वर्ल्ड ट्रेड टावर की वो गिरी हैं ट्विन टावर्स, वही नहीं बल्कि सारा ही अमेरिका नष्ट हो जाए।
और लेकिन ये कहती है वफा कि अगर मान लो उस समय कोई अमेरिकन आ जाए तो यही मुसलमान जो इतने घृणात्मक तरीके से चाह रहा था कि वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के अलावा पूरा ही अमेरिका नष्ट हो जाए तो बड़ा अच्छा हो, वो बड़ा ही मधुर हो जाता है और उससे भी ज़्यादा जो अमेरिकन है उससे भी ज़्यादा अमेरिकन बन जाता है। अम, अ, अम, इब्राहिम लिंकन से भी ज़्यादा बड़ा अच्छा अमेरिका अमेरिकन बनने की कोशिश करेगा। यानी अंदर से ये लोग ऐसी भावनाएं रखते हैं और ऊपर से जो है वो फौरन बदल जाएंगे। फिर ये कहती है एक बार ये ड्राइव कर रही थी, आ, ला जोला एक जगह है सैन डिएगो में, वहां से रिवर साइड जा रही थी। इसके पा, इसके, इसकी एक इराकी सहेली अमल, अम, वो जो तीन साल से इस, इसके देश में रह रही थी उसके साथ जा रही थी अमेरिका में, मतलब इसकी एक इराकी सहेली भी थी इसके साथ, तो उसके साथ ये ड्राइव करके जा रही थी। और आ, ये बता रही है कि जो अमल की फैमिली है इराकी, वो वहाँ सद्दाम हुसैन के आ, उससे क्रूअल अत्याचारों से और आ, शियाओं के जो शियाइट लोग रहते थे जो साउथ में, वहाँ जो ईरान जो उसका बगल में है, वहाँ से रिफ्यूज लेके वो सऊदी अरेबिया आई, जिसने कि उसको वेलकम नहीं किया। तो देखो कि मुसलमान कंट्री मुसलमान कंट्री का ही वेलकम नहीं करते, क्योंकि इराक तो सुन्नी है और सऊदी अरेबिया भी सुन्नी है। पर जब वो फैमिली अमल की और अमल और अम, उसकी फैमिली वहाँ से भागे इराक से सद्दाम हुसैन के अत्याचारों से, तो वो वहाँ पर सऊदी अरेबिया में वेलकम नहीं करे। तो फिर अ, अमेरिका ने उनको जो है परमिशन दे दी इमिग्रेट करने की। तो फिर कहती है at the entrance to the side road we took on our way to her house was a homeless man. तो ये कहती है कि हम उसके घर जा रहे थे, तो हमने जैसे वॉकवे बना होता है ना सड़क के साथ साथ चलने वालों के लिए, क्योंकि हम सड़क पर नहीं चलते हैं, आ, हमेशा साइड वॉक पे चलते हैं। तो ये कह रही है हम एक साइड रोड पे जा रहे थे उसके घर की तरफ, तो वहां पर एक होमलेस आदमी खड़ा था जो भीख मांग रहा था, जिसका घर बार नहीं था। और आ, तो इसकी इराकी फ्रेंड जो है उसको देखकर बोली आ, कि देखो उस भिखारी को, और तुम कहती हो ये अमेरिका है जिसके बारे में तुम बड़ी क्रेजी हो, यहाँ देखो भिखारी को देखो, यहाँ कैसे भिखारी खड़ा है। तो ये वफा उससे कहती है अरे तुम्हें लगता है कि खाली अमेरिका ने यही दिया है, भिखारी ही दिया है। और ये इसका फर्स्ट डिफरेंस ऑफ ओपिनियन नहीं था अमल के ऊपर, यानी कि ये लोग दूसरों से हेल्प ले लेते हैं। जैसे अमेरिका ने जब सऊदी अरेबिया ने अमल को वेलकम नहीं किया और अमेरिका ने इनको वेलकम कर दिया, तो बजाय अमेरिका का धन्यवाद करने के लिए इसका एटीट्यूड ये था कि देखो यहाँ पर किसी भिखारी घूम रहे हैं और अमेरिका ने तुम यही दिया है, तुमको भिखारी ही दिए, ऐसे उसने कमेंट किया। तो मतलब ये लोग एहसान फरामोश हैं।
और ये कहती है ये इसका पहला डिफरेंस ऑफ ओपिनियन नहीं था अमल का अमल के साथ, उसका एटीट्यूड अमेरिका और उसके कल्चर की तरफ से। और फिर ये लोग एक आर्ग्यूमेंट में पड़ गए और फिर वो आर्ग्यूमेंट उसके डोर स्टेप पे ख़त्म हुआ जाके। फिर मैं कहती है मैंने उसको गुड बाय कर दिया। अम, और फिर मैं अपना सिर हिलाती रही कि मैं उसकी हर बात से असहमत थी। तो कहती है कि मैंने बहुत सारे देशों में सैर करी है, लेकिन इतनी सुंदर वो रोड थी जिस पर ये ला जोला से रिवर साइड के बीच में कैलिफोर्निया में, कि इसमें इतनी नेचुरल ब्यूटी है सब तरफ देखो तो इतने प्लानिंग से ये रोड बनाई है, इतनी खूबसूरत थी। लेकिन जब मेरी फ्रेंड अमल ने कार के बाहर से निकाला और वो उस पैराडाइज यानी कि उस अम, स्वर्ग जैसी जगह को देखा तो उसको खाली वो भिखारी नजर आया जो कि अमेरिका को रिप्रेजेंट कर रहा था। यानी कि एक बात तो है, देखो जहाँ मैं रहती हूँ कनाडा में, ये बड़ा खूबसूरत है, बहुत खूबसूरत है। मैं कई बार छोटे-छोटे वीडियोस देखती हूँ तो उसमें देखती हूँ कि भाई दिखा रहे हैं कि इंडिया का कौन सा पार्ट सुंदर है, कौन सा पार्ट। कई पार्ट्स तो बहुत सुंदर है, कुछ बड़े ऑर्डिनरी से पार्ट भी ये दिखाते हैं और जो यहाँ के अंग्रेज़ देख रहे होते हैं तो वो कहते हैं वाह वाह। लेकिन जब यहाँ जाओ तो ऐसे पार्ट्स हर जगह हैं। पूरा कनाडा अमेरिका इतना सुंदर है कि ऐसा लगता है जैसे कि अ, जैसे कि अ, शिमला जैसा, जैसे शिमला है, जैसे कि कश्मीर है, ये सब तरफ है, ये यहाँ पर हर जगह है। She deceived others though and I always wish that good Americans could see what I see before it's. तो ये कहती है कि इस ये दूसरों को धोखा देती है और ये वफा सुल्तान कहती है कि मैं चाहती हूँ कि जो अच्छे अमेरिकन हैं ये ये बात देख सकें, ये लोग हमेशा हर एक को मतलब इमिग्रेट कर देते हैं, काश कि ये देख पाएँ जिससे पहले कि देर हो जाए। और अमल तो वहाँ पर एक एक अमेरिकन कंपनी में एम्प्लॉई भी थी। और फिर कहती है कि एक बार एक पार्टी में मैं इनवाइट हुई तो मैंने वहाँ के हेड ऑफ द डिपार्टमेंट में आ, से मिली जहाँ पर अमल काम करती थी, जो कि एक बड़ी कल्चर्ड और रिफाइंड अमेरिकन लेडी थी जिसकी वो कंपनी थी। तो वहाँ के head of the department lady से मिली जहाँ पर अमल काम करती थी। और इसकी बहुत देर लंबी बातचीत हुई। तो फिर जब एकदम से टॉपिक आया इमिग्रेशन का और डिफ़िकल्ट टीज जो इमिग्रेंट्स फेस करते हैं एक नए कंट्री में आने में क्या-क्या डिफ़िकल्टीज होती हैं, तो।
तो वो कहती है, इसको वफा सुल्तान को बड़ा आश्चर्य हुआ कि वो अमेरिकन लेडी इसको बोली कि मुझे बहुत पसंद है कि अमल को ये कंट्री कितना पसंद है, वो कितना अमेरिका की वैल्यूज़ को लाइक करती है और वो कितनी ग्रेटफुल है इस कंट्री ने उसको क्या-क्या दिया है। और ये हाँ हाँ करती रही, लेकिन एक एक दबी हुई आवाज़ इसके अंदर कहती रही, अरे बेवकूफ़ या अमेरिकन बेचारे तुम, अगर तुम्हें पता होता कि अमल क्या सोचती है अमेरिका के बारे में तो तुम्हें पता चलता कि तुम अपनी ही कब्रें खोद रहे हो, तुम ऐसे भोले हो। तो अब ये फिर से वापस आ गई कि जो मुसलमान हैं उनको इतना भय क्यों है आउटसाइड वर्ल्ड का। ये उसी तरह का भय है जो बेदुइन लोगों को होता था अपने रेगिस्तान से। तो उसको ओवर उस भय पे जो है काबू पाने के लिए उन्होंने एक बहुत बड़े राक्षस को इन्वेंट करा जो कि उन्हें इस भय से पीड़ा छुटकारा दिलवाएगा। लेकिन इस तरह उन्होंने और बड़ा भय क्रिएट कर दिया। अब ये लिखती है कि जितनी भी कुरान में आयतें हैं वो बताती हैं कि जन्नत जो है वहाँ पर नदियाँ बह रही होंगी। और फिर ये कहती है कि जो रेगिस्तान था वहाँ पर पानी की बड़ी कमी थी और प्यास से मर जाएं तड़प तड़प के, ये सबसे बड़ा भय था वहाँ। और जो जन्नत की नदियां हैं उनका जो वादा है वो एक मैसेज भेजता था सांत्वना का। और बेदुइन जो बड़े ही दबे हुए थे अपने भय से कि भाई हम प्यासे न मर जाएं, उनके लिए एक बहुत बड़ा सांत्वना का स्रोत था। रेगिस्तान में बहुत थोड़े क्रॉप्स होते थे, बहुत ही थोड़े, और खाने के नाम पर कुछ था नहीं। इसीलिए Islam ने बहुत प्रॉमिस किया उसके अपने मानने वालों को कि तुम्हें बहुत सारे ऐसे बाग बगीचे मिलेंगे जिसमें कि बहुत सारे पाम के पेड़ होंगे, अंगूर होंगे और दूसरे फल होंगे। और लेकिन फल और फूल, जो फल हैं और खाना है उसका कम बताया है, एम्फेसिस नदी पे ज़्यादा दिया है क्योंकि रेगिस्तान में लोग भूख से कम और और प्यास से ज़्यादा मरते थे।
तो जो जन्नत है Islam में, उसने वो जो वहाँ रेगिस्तान की कमियों को पूरा करा बहुत अच्छी तरह से कि वो उन्होंने उन बेदून लोगों को जो प्यास और भूख से मर जाते थे, उनको नदियाँ और फल प्रोवाइड करे। अपने वादों में, जन्नत के वादों में उनको वो सब चीज़ें मिलेंगी। अब ये कहती है कि दूसरे पर अटैक करना, उनको रेड करना, उनको लूटना, ये वहाँ पर आम बात थी और लोग छोटी छोटी बातों पर बहाना ढूंढते थे कि हम एक दूसरे को लूट लें और उनका खाना और पानी छीन लें, क्योंकि खाना और पानी वहाँ पर नहीं मिलता था आसानी से। अच्छा, तो अगर आपको कोई जो है रेड कर रहा है, आपको लूट रहा है, तो इसका मतलब कि आप गरीब हो रहे हैं और आप जो है वो सब चीज़ें आप आपकी निकल रही हैं आपके हाथों से, जबकि जो लूट रहा है उसकी जो है बूटी बढ़ जाती थी, उसके पास सामान आ जाता था। तो अगर आप इस तब Islam आया, उसने क्या किया कि रेडिंग ऑपरेशंस जो थे ये लूट मारी के, इनको ऑर्गेनाइज कर दिया। इसने कैसे ऑर्गेनाइज करा? इसने कहा कि जो Muhammad और उसके साथी लूटे हैं वो तो सही है, पर जो दूसरे लूटे हैं वो सही नहीं है। और हर एक अगर आप ये कहती है वफा कि अगर आप कोई भी किताब Arab अरबिक Muhammad की, जो प्रॉफिट Muhammad की उठा के देखो अरबी में, तो वो सारे इन रेड्स, इन लूटों से भरी हुई है और हर लूट का एक नाम दिया हुआ है और उसके बारे में बहुत डिटेल में दिया हुआ है। तब आपको एज अ रीडर समझ में आएगा कि इसका रूट रेड करने का जो एक ही लक्ष्य था वो था कि दूसरे की माल को, दूसरे की चीज़ों को ले लेना।
तो फिर ये कहती है कि Islam ने जो है ना इन रेड्स को, इन लूट मारों को जस्टिफाई किया। अरे मैंने इसको एनलार्ज नहीं करा हुआ है। हाँ, तो वो कहती है वफा की कि जो Islam है उसने इन लूटों को जस्टिफाई किया कि भाई ये अल्लाह की राह में करी हुई हैं, ये सारी अल, ये सारी मौतें जो हुई हैं ये अल्लाह की राह में हुई हैं। और लेकिन उसने ये कहा कि भाई अल्लाह के नाम पर ये एक तरह की मौतें हैं, जिहाद है जो भी, लेकिन ये चीज़ जो है इनका बेसिक एम था कि भाई दूसरे का सामान और उससे लाभ लेना। अब कहती है कुरान में बूटी जो है वो एक से ज़्यादा बार दिया गया है और कुरान उसको फॉरबिड भी नहीं करता, बल्कि वो कुरान की आयत ये भी कहती है कि जो नबी है वो एक बटा पांचवा हिस्सा हर लूट का रखे। और फिर ये बताती है कुरान 841 में लिखा है कि उसमें से एक बटा हिस्सा जो है वो अल्लाह और उसके नबी का है और उसके रिश्तेदारों का और उसके नीडी और जो ऑर्फन्स हैं और वेफेरर हैं उनके लिए है। तो अब ये तो हमें पता है कि अल्लाह था नहीं कोई, वो तो बन इमेजिनरी है, तो ये सारे ये सारा एक बटा पांचवा हिस्सा जो है वो नबी का माना जाएगा। और वैसे आपको बता दूं कि वो तो तब है जब जिहाद हुआ हो, अगर आत्मसमर्पण करा हो अगली पार्टी ने डर के मारे तो फिर तो सारा ही Muhammad का है, ये भी एक आयत है। अब ये कहती है in his commentary on the Quran Al Qurtubi, Al Qurtubi की कुरान की कमेंट्री यानी तफसीर में एक्सप्लेन करा है, and know that out of all the booty ye may acquire you took something from the unbelievers by force. This indicates that booty was seized against the will of its rightful owners. तो ये कहती है कि उसकी कुर्तुबी में लिखा है कि देखो जितनी भी तुम सामान सामान दूसरे का लेते हो वो तो तुम ज़बरदस्ती लेते हो, काफिरों के काफिरों से ज़बरदस्ती उनका माल लेते हो। और इससे पता चलता है कि ये सारा सामान जो था वो उनकी मर्जी के बिना लिया गया था, जो कि उसके राइटफुल ओनर थे उनकी मर्जी के बिना। और लेकिन जो मुस्लिम कमेंटेटर हैं वो कभी भी नहीं अग्री करते, आ, ये कभी नहीं अग्री करते कि कि अल्लाह जो है वो अपना शेयर कैसे लेगा इस बूटी में से और ये शेयर किसको दिया जाएगा, बल्कि उन्होंने आराम से ये मान लिया कि जो नबी है वो ठीक से इस जो जो अल्लाह का जो शेयर है वो नबी लेकर उसको डिस्पोज करेगा, पर और कुछ नहीं दिया। ये नहीं दिया कि कि अल्लाह इस बूटी से क्या करेगा और किसको देगा, बल्कि बस ये दे कह दिया कि नबी उसके तरफ से ये चीज़ें ले लेगा।
अच्छा, तो अब ये लिखती है वफ़ा सुल्तान कि Muhammad कोई भी चीज़ जो है ना वो बहस के लिए नहीं छोड़ना चाहता था, तो उसने ये कह दिया कि जो ये जो भी लूट मार होगी तो जो लूट के पाँच हिस्से किए जाएँगे और जो है वो एक बटा पाँचवा जो है वो अल्लाह और उसका होगा। अगर Muhammad ये कहता, अगर सबके लिए नहीं बोलता कि भाई बाकी के हिस्सों का किस किस के पास जाएगा, तो फिर सारे लोग कहते कि अरे Muhammad कैसे रख लिया एक बटा पांचवा हिस्सा, बल्कि जो एक हज़ार लोग और लड़े हैं जिहाद तो उनके बीच में चार बटा पाँच हिस्सा और Muhammad अकेले का एक बटा पाँच हिस्सा। तो वो इस बात में जो है वो उनको लगता कि भाई ये तो नाइंसाफ़ी हो गई है, Muhammad ने तो बहुत बड़ा हिस्सा रख लिया और बाकी बहुत सारे लोगों जो हज़ारों लोग हैं जो जिहाद में गए थे युद्ध करने, उनको खाली चार बटा पाँचवें हिस्से में से और एक अकेले Muhammad के लिए एक बटा पाँचवा हिस्सा। इसीलिए जो है इस चीज़ को दूर करने के लिए उसने उसको जो है पूरी तरह से कहा कि भाई इसको पाँच तरीके से बांटेंगे और फिर जो है फोर फिफ्थ जो है वो हम उसको देंगे। और तो ये बताने के लिए कि अल्लाह जो है ना वो उसको मिल रहा है एक बटा पांचवा हिस्सा, पर Muhammad जो है वो उसके अल्लाह के शेयर को डिस्पोज कर रहा है। अब ये कहती है कि सर्वाइवल इंस्टिंक्ट जो है वो बड़ा प्ले करती है Islam में, स्पेशली ऐसे एनवायरनमेंट में जहाँ की अननोन बहुत कुछ है, क्योंकि जहाँ लोग प्यास और भूख और प्यास से मर जाते हैं। फिर ये कहती है कि एक और बात Muhammad के बारे में कही गई है, Muhammad ने एक बार कहा कि किलर के पास राइट है जो जो माले गनीमत है उसका राइट किलर के पास है। इसका मतलब कि जब भी एक मुसलमान एक नॉन मुस्लिम को मारेगा तो उसका राइट है उसकी प्रॉपर्टी पे। तो ये एक Hadees है जो कि Muhammad ने कही है और इससे डिफरेंस ऑफ ओपिनियन आया है मुसलमानों के बीच में। आ, कुछ कहने लगे कि किलर कैसे जो है आ, जो है वो एंटाइटल हो गया स्पॉइल्स के, जबकि कुरान में कहा है कि बूटी को पाँच तरीके से डिवाइड करा जाएगा।
क्योंकि एक जगह Hadees कहती है कि जो मारता है, जो किल करता है, उसका सारा सामान है। अब इसलिए ताकि इतने सारे लोग जो लड़ रहे हैं इन दो बातों में, कुरान की और Hadees के बीच में ये जो डिफरेंस आ गया है कि उसमें कुरान में लिखा है एक बटा पांचवा हिस्सा जो है वो Muhammad का होगा और बाकी Hadees में लिखा है कि जो मारने वाला है वो सारा सामान उसका होगा। तो इसके बीच में बहुत सारे लोगों के बीच में डिफरिंग व्यूज़ हैं और तब कहने लगे कि कि अगर थोड़ा कुछ है लूटने के लिए तो वो फिर किलर को चला जाएगा, लेकिन अगर ज़्यादा है तो उसके पांच हिस्से करे जाएंगे। और इससे पता चलता है कि फिर स्ट्रगल फॉर सर्वाइवल का इस तरह से इन्होंने न्याय किया है। अब ये कह रही है अमेरिका में अगर आप कोई क्राइम कमिट करते हो तो सबसे पहले जो इन्वेस्टिगेटर आता है वो देखता है कि तुम्हारा मोटिव क्या था मारने के पीछे। अगर तो जो मरा हुआ व्यक्ति है उसका जो वॉलेट है, जो उसका पर्स है और उसके पैसे हैं उसके बॉडी पे पाए जाते हैं, और अगर सब कोई उसके घर में हो, सब कुछ उसके घर में ठीक ठाक वहीं हो जहाँ पर होना चाहिए, तो जो डिटेक्टिव है वो ये कहेगा, इन्वेस्टिगेटर कहेगा कि भाई चोरी एक मोटिव नहीं था। ठीक है, हमने पिक्चरों में भी देखा है, रियल लाइफ में भी ऐसे ही होता है। अगर पर्स जो है आदमी का जो बटुआ है वो उसकी जेब में ही से मिल जाए, इसका मतलब हम ये लगाते हैं कि भाई चोरी एक उद्देश्य नहीं था, कोई और उद्देश्य था, जैसे रंजिश होगी या कुछ और। और पर अगर उसके पोजेशंस मिसिंग हो तो फिर जो है मोटिव ऑफ मर्डर जो है वो हम कहते हैं कि भाई थेफ्ट था, कि भाई चोरी करने की वजह से इसको मारा गया। अब ये कहती है कि मुस्लिम्स जस्टिफाई करते हैं Muhammad ने जो लूटपाट की आ, कि भाई ये सारे युद्ध तो उन्होंने सेल्फ डिफेंस में किए। तो फिर ये कहती है कि मैं ये बिलीव नहीं करती कि इन्होंने फिर चोरी क्यों की। अगर मान लो इन्होंने सेल्फ डिफेंस में करा भी तो उनका सामान क्यों रखा। अब ये कहती है कि अगर मान लो तुम अंधेरे में कहीं जा रहे हो, तुम पर कोई अटैक करे और तुमने उसको मार दिया जान से, तो तुम कह सकते हो कि हाँ भाई तुमने सेल्फ डिफेंस में उसको मारा। लेकिन इसके बाद अगर तुम उसका बटुआ भी चोरी कर लो और उसका पैसा रख लो, जब तुमने उसको मार डाला तो फिर तुम क्या ये कह सकते हो कि मैंने उसका बटुआ जो है वो सेल्फ डिफेंस में चोरी किया? ये तो बहुत सही बात बोली इसने।
तो ये कह रही है कि अगर आ, अगर आप सच बोलते हो कि तुमने उसको सेल्फ डिफेंस में मारा है, तो क्या तुम तब भी सच बोलते हो जब तुम कहते हो कि तुमने उसका बटुआ भी चोरी किया है सेल्फ डिफेंस में? फिर कहती है वफा सुल्तान की जो Muhammad है उसकी पूरी बायोग्राफी में इस बहुत ज़्यादा हिस्सा जो है वो उसके रेड्स के बारे में है, उसकी लूटपाट के बारे में। फिर कहती है कि पार्ट टू जो इब्न हिशाम की बायोग्राफी है Muhammad के बारे में, उसका जो पार्ट टू है वो ये कहता है कि Muhammad ने 27 रेड्स करे अपनी लाइफ में। लेकिन कई सारे और हिस्टोरियंस हैं जो कि और भी हायर फिगर रिपोर्ट करते हैं। मैंने एक जगह 84 भी सुना है। खैर, इब्न हिशाम ने 27 का जिक्र किया है कि इसने सत्ताईस युद्ध करे, मतलब दूसरों की चीज़ें लूटने के लिए। फिर ये कहती है कि कि मैं उससे कंसर्न नहीं हूँ कि लोगों ने मतलब और भी हायर कहा है, कई लोगों ने सत्ताईस से भी ज़्यादा कहा है, लेकिन मैं उससे कंसर्न नहीं हूँ कि हिस्टोरिकल अकाउंट इनका रेट्स का। लेकिन अगर कोई भी इनको जो है वो शुरू से आखिर तक पढ़ेगा तो वो कन्विंस हो जाएगा कि इन इन लूट पा इन जो रेड्स हुई हैं, ये जो युद्ध हुए हैं, इनके दो ही रीज़न थे। और उसका सबसे इम्पोर्टेंट और पहला रीज़न था दूसरे का माल लूटना, और दूसरा था कि उनको नुकसान पहुंचाना, उनको मार डालना जान से। तो फिर ये कहती है कि जब एक चोर जो है वो एम्बुश करता है अपने विक्टिम को, एम्बुश करना मतलब है कि उसको आ, कहीं धोखे से बुलाना और उसको ट्रैप कर लेना। तो जब कोई चोर ऐसा करता है तो वो ऐसे विक्टिम को जिसको वो एम्बुश करता है तो वो बहुत ज़्यादा चोट दे सकता है और ये भी देख सकता है कि भाई वो वापस तुम्हारे पर अटैक ना कर पाए क्योंकि तुमने उसको एम्बुश किया, वो आ, आ, मतलब उसको पता नहीं था, तुमने अचानक से उस पर ऐसी जगह हमला कर दिया कि अब वो ट्रैप हो गया है, वहां से निकल नहीं सकता, और तुमने उस पर अचानक से बिना उसकी जानकारी के अचानक उस पर हमला करा है। तो इससे तुम उस पर ज़्यादा डैमेज कर सकते हो। और ये कह रही है कि जब पहले लूटपाटें होती थी तो भूख और प्यास से लोग जो है मर जाते थे, तो ये मोटिव होता था लूटपाट करने का, और दूसरे को नुकसान पहुंचाना ये दूसरा ऑब्जेक्टिव था। और ये इसलिए करते थे ताकि जो दू, दूसरी पार्टी है वो इनके साथ कभी बदला ना ले पाए और इनके उनका मुकाबला ना कर पाए, इसलिए उनको मार देते थे। Islam ने इसको लीगल कर दिया, लेजिटिमाइज कर दिया। और जो जो राक्षस इन लोगों ने पैदा करा था, Islam ने, जो अल्लाह नाम का राक्षस है इसमें, तो जो जो राक्षस पैदा किया है, इस चीज़ को इनको प्रोटेक्ट करने के लिए मतलब ये ये राक्षस इन लोगों ने पैदा किया जो कि इनको इस सर्वाइवल और इस भूख प्यास से बचाएगा और इनकी एग्जिस्टेंस को बचाएगा। फिर ये कहती है कि मेरे लिए तो ये अगर किसी मुसलमान का दिमाग समझना हो तो मेरे लिए ये बहुत इम्पोर्टेंट है जानना कि क्यों ये फिलॉसफी ऑफ रेडिंग की ये लूटपाट की जो फिलॉसफी है, इसको जानना बड़ा ज़रूरी है जो कि इनके दिमाग की जड़ों में है, मुसलमानों की दिमाग की जड़ में है। अब बेदुइन जो थे वो दूसरों पे लूटपाट करने से डरते भी थे, लेकिन उसको एक एक ज़िंदगी जीने का सहारा भी समझते थे। और फिर Islam आ गया, उसने तो इसको लीगल कर दिया। अब मुसलमान जो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में रह रहे हैं वो फिर भी आ, उनको भय है कि वो दूसरे लोग उन पर अटैक कर देंगे और फिर वो हमेशा हर सेकंड जो है वो प्रिपेयर करते रहते हैं जिहाद करने के लिए, दूसरे को लूटपाट करने के लिए। ये लूटपाट की फिलॉसफी जो है ये इनके जीवनों को जो है रूल कर रही है। और जिस तरह ये आचरण दूसरों से करते हैं और जिस तरह दूसरों से रिलेशनशिप्स बनाते हैं और डिसीजन लेते हैं, इनके अंदर लूटपाट की ये चीज़ जो है वो ये जड़ कर गई। फिर ये वफा सुल्तान कहती हैं कि जब ये इमिग्रेट कर गई अमेरिका में तो इन्होंने वहाँ सी एकदम से जान लिया कि जो वहाँ के आ, जो लोकल लोग थे अमेरिका के, वो इस सोच में नहीं थे कि दूसरों को लूटें पाटें, लेकिन इनके जो मुसलमान थे, जो वहाँ रह गए हैं मुसलमान जो आ गए हैं बड़े सालों से, वो वो भी जो है इस लूटपाट की थिंकिंग को छोड़ नहीं पा रहे हैं। फिर ये कहती है कि ये यूनाइटेड स्टेट्स जब आई अमेरिका तो उसके कुछ ही हफ्तों में इसकी एक पड़ोस में एक Arab रहती थी, वो इसको सुपरमार्केट ले गई ताकि वो इसको दिखा सके कि भाई ये कौन सा एरिया है, हम कहाँ रहते हैं और क्या है। तो ये लोग एक वॉन्स मार्केट में गए, तो ये वहाँ पर जाने के बाद ना हर पैकेट को खोलने लगी और जो वहाँ के कार्टन के मिल्क के कार्टन थे, जेलो के, क्रीम के, वहाँ पर छेद करने लगी उनमें। मार्केट के अंदर जैसे हम जाते हैं ना तो बहुत सारे प्रोडक्ट्स यहाँ पर यहाँ पर इस टाइप के मार्केट होते हैं कि भैया अंदर हम एक कार्ट शुरू में ही रखे होते हैं, कार्ट लेके अंदर जाओ और सामान सब जगह लगा होता है और कार्ट में डालते जाओ, फिर एंड में जाके पे कर दो। जैसे आपके वो उसमें होता है ना सु, सुभिक्षा वगैरह जो खुल गए हैं।
इंडिया में। तो उस तरह से है यहाँ पर मार्केट बल सुभिक्षा छोटा सा है, उसको बहुत बहुत बड़ा बड़ा बना दो, बहुत सारे बहुत बड़े एरिया में। तो इस तरह के होते हैं यहाँ पर। और एक जगह मतलब लगा होता है ये सेक्शन में ये इस तरह का सामान मिलेगा, उस वाले सेक्शन में उस तरह का, ये इस तरह से होते हैं। तो ये वो जो अरबी औरत थी, ये हर जगह जा जा के सारे के डिब्बों में दूध के कार्टन्स वगैरह में छेद करती रही। और आलू के चिप्स में, पैकेट्स में, हैंकरचीफ्स में, स्पैगेटी में। तो इसने बड़ी ज़ोर से उसको चिल्ला के कहा, अरे दीना तुम क्या कर रही हो? तो वो अरबी औरत बोली कि अल्लाह इन पर लानत भेजे, इन लोगों ने हमारी ज़मीन छीन ली है और तुम तुम क्या कर रही हो इसको वापस लाने में? मैं तो उनको हर्ट कर रही हूँ, तुम तो अभी नई आई हो, तुम्हें इसके ओनर जो हैं वो यहूदी हैं, तुम्हें पता नहीं है? वफा कहती है कि ये पंद्रह साल पुरानी बात है जबकि मैं यहाँ नई नई आई थी, पर आज मैं और भी ज़्यादा कन्विंस हूँ कि समय से कुछ नहीं होता, इनकी मेंटालिटी कभी नहीं बदल सकती। तो जब भी कभी मुसलमान को महसूस होता है कि ये एनवायरनमेंट नया है उसके लिए, तब तक वो उसको लूटता रहेगा। और वो इसके दिमाग में ये फीलिंग होती है कि मैं यहाँ आया हूँ इन लोगों को लूटने और इनको नुकसान पहुँचाने। अब वफा सुल्तान लिखती है कि जो इनकी म्यूनिसिपैलिटी है, अच्छा हमारे यहाँ भी गार्बेज कलेक्शन वगैरह भी होता है। हाँ, हमारा दिन है बना हुआ कि एक जैसे किसी लोकेलिटी में ट्यूसडे होगा, किसी लोकेलिटी में वेंसडे होगा, थर्सडे होगा, इस तरह से बटा हुआ है। जैसे हमारा गार्बेज डे जो है वो किसी दिन होता है, सपोज कर लो वेंसडे को होता है, तो वेंसडे को एक एक वेंसडे जो है वो रिसाइकल होगा, अगले वेंसडे जो है वो गार्बेज होगा, फिर रिसाइकल होगा, इस तरह से चलता है। तो ये कह रही है कि जहाँ ये कैलिफोर्निया में रहती थी वहाँ पर हर घर को तीन गार्बेज कैन दिए थे। एक तो हाँ सिटी की तरफ से मिलता है यहाँ पे कूड़ेदान। तो कूड़े एक कूड़ेदान, एक रिसाइकल करने का, एक कंज्यूमेबल जो हम खाने पीने का डालते हैं ना कंपोस्ट, वो उसका भी मिलता है। तो ये कहती है कैलिफोर्निया में तीन तरह के गार्बेज कैन मिलते हैं। एक तो नॉन रिसाइकलेबल रिफ्यूज जिसको रिसाइकल नहीं किया जा सकता, एक ग्लास पेपर और मेटल के लिए, और तीसरा जो जो आपके बगीचे का सामान है उसके लिए, मतलब जैसे लकड़ी हो गई और जो आप घास वगैरह करते हैं ना उसके लिए।
अच्छा, तो इसको एक बार इनवाइट किया था एक लंच पार्टी में, एक इसकी एक मुसलमान दोस्त थी, उसके घर में इसकी लंच पार्टी के लिए इसको बुलाया गया। तो जब पार्टी ख़त्म हो गई तो फिर ये जो है ये सब लोग जाकर टेबल को क्लियर करने लगे और सफाई करने लगे और सारा जो गार्बेज है वो उठा के गार्बेज कैन में डालने लगे। तो ये इसने उससे पूछा कि तुम इस गार्बेज को तीन तरह में नहीं करती हो अलग अलग, क्योंकि उसमें मेटल, ग्लास और एक में जाता है और एक में पेपर जाता है। तो वो इतनी ज़ोर से बोली, अल्लाह लानत भेजे, तुम सोचती हो कि क्या मैं इनके एनवायरनमेंट को सही करूँगी? तुम्हें पता नहीं है कि ये पहले और सेकंड गल्फ वॉर से आए हैं। इन्होंने पहले और सेकंड गल्फ वॉर में क्या किया था? इन्होंने हमारे देश के एनवायरनमेंट को अपने वेस्ट से पॉइजन कर दिया था। तुम्हें पता नहीं है अम, अ, कि ऐसी वैश्याएं जिनको एड्स हुई थी, जिन ऐसी वैश्याओं को इजराइल ने जॉर्डन और इजिप्ट में भेजा ताकि हमारे देशों में एड्स फैल जाए। अम, तो फिर इस ये बेचारी दुखी हो गई थी वफा सुल्तान इन सब की बातें सुन सुन के, तो इसने कहा हाँ हाँ मैंने सुन रखा है। तो ये कहती है कि इसकी दोस्त को पता है कि पूरी उम्र इसकी दोस्त यहाँ रहेगी, इसके बच्चे यहाँ रहेंगे, इसके ग्रैंड बच्चे यहाँ रहेंगे, लेकिन फिर भी इसको यहाँ के एनवायरनमेंट की कोई चिंता नहीं है। इसको हर वक्त लगता है कि मैं कैसे यहाँ लूट लूँ, इन लोगों को नुकसान पहुँचाऊँ। और ये जो लूट मार की इनकी मेंटेलिटी है मुसलमानों की, ये जाती नहीं है और ये कभी चेंज नहीं होते। ये हमेशा सोचते हैं कि इनकी प्राइवेट ब्यूटी और इनके एक्शंस के बारे में, अपने कंफर्ट्स के बारे में। मुसलमान जो हैं वो खाना भी खाते हैं लूट कर, कपड़े भी लूट कर पहनते हैं, बातचीत भी लूट के करते हैं और कार भी चलाते हैं लूट की। अभी मैं आपको बताती हूँ कि मैंने कैसे ये सत्य देखा। वफा सुल्तान कहती है कि आप कभी देखो कोई मुसलमान जो कोई सर शुक्रवार के दिन मस्जिद में जो है सरमन दे रहा हो, यानी क्या बोलते हैं उसको सरमन देने को, मतलब जो शिक्षा देते हैं जो ये लोग, किसी भी मुस्लिम देश में जाके देखो, तुम्हें उसकी लैंग्वेज, उसकी भाषा समझने की ज़रूरत नहीं है जिसमें कि वो तुम्हें शिक्षा दे रहा है या प्रीच कर रहा है। खाली उसकी चिल्ला चिल्लाहट को सुनो, उसके हाथों के जो है वो जेस्चर्स को देखो और फिर देखो कि वह कैसे लूट मार से वो बंधे हुए हैं। उसका चिल्लाना, उसका हाथों के जो हिलाना, वो सब एक लूट मार से मैच करता है।
कहती है कि मैं एक बहुत छोटे टाउन में जो है पली बड़ी जिसमें कि चार मस्जिदें थीं हर क्वार्टर में और वहाँ पर पब्लिक में प्रेयर होती थी वो शुक्रवार के दिन। और शुक्रवार के दिन सारी एक्टिविटी जो है उस पूरे टाउन की शुरू मतलब ख़त्म हो जाती थी, खाली मस्जिद का रहता था और जो आदमी हैं वो मस्जिद चले जाते थे नमाज़ पढ़ने के लिए, जबकि औरतें जो थीं वो अपने घरों में बंद हो जाती थीं अपने बच्चों के साथ और अपने जो मस्जिदों की ची जो वो हैं वो सुनती थीं अपने खिड़कियों से, अपनी बालकनियों से, वो चुपचाप सुनती थी। और इन लोगों में कोई वो नहीं था कि एक मस्जिद से दूसरे मस्जिद में आवाज़ जा रही हो। हर प्रीचर जो है अपनी वॉइस जो है जो है बहुत ज़ोर ज़ोर से बोलता था, इतनी ज़ोर से कि जिससे हमारे कान बहरे हो जाएं। और हमारा घर बड़ा करीब होता था एक मस्जिद के, इतना करीब कि ऐसा लगता था कि जो मस्जिद का लाउडस्पीकर है वो हमारे बेडरूम में लगा हुआ है। हमारी जो फैमिली थी उनको इस नॉइस पोल्यूशन को सहना पड़ता था। फिर ये कहती है अब जब भी मैं पीछे मुड़ती हूँ और और याद करती हूँ उन दिनों को जब मैं बहुत छोटी थी, तो मैं चाहती हूँ कि कोई मेरी इस दुनिया को, मेरी मेरी इस दुनिया को लूटे ना मेरी परमिशन के बगैर। जैसे कि इन्होंने मेरी दुनिया लूट ली थी ना बचपन में कि इतना ज़ोर से आवाज़ कर करके इन्होंने मेरी उस प्राइवेसी को लूट लिया था, ऐसी कोई मेरे जीवन में ना लूटे। कहती है कि म्यूजिन की जो इनकी अज़ान होती है उसकी आवाज़ इसके बेडरूम में उसका शोर पाँच बजे सुबह से होता था और इतनी छोटी होकर भी इसको जो है बहुत स्ट्रगल करना पड़ता था कि मैं इसके को कैसे रिस्पॉन्ड कर दूं, कैसे रिस्पॉन्ड करूं। और इसको बहुत इरिटेशन होता था कि इसको क्यों तंग करा जा रहा है सुबह सुबह उठ के, कि हाँ वो अल्लाह की आवाज़ और उसके नबी की आवाज़ है, तो मैं क्यों उस आवाज़ को रिजेक्ट करूं। तो ये सोचती थी कि जो अल्लाह है वो बहुत रेट्रीब्यूशन में है, मतलब उसको लोगों से बहुत बदले निकालने हैं। ये चिल्लाने को बहुत रिजेक्ट करती थी, लेकिन उसी वक्त इसको डर भी लगता था कि ये कुछ कहेगी तो फिर ये सही नहीं रहेगा कि अल्लाह इससे ना नाराज़ हो जाए। तो इसको हालांकि ये अपने मन से उस चिल्लाने को रिजेक्ट भी करती थी, पर इसको डर भी लगता था रिजेक्ट करने में।
और इसका कन्फ्यूज़न और भी बढ़ जाता था क्यों इसके मदर के रिएक्शन से उस चिल्लाने पे। इसकी माँ जो थी वो जाहिल थी, वो अनपढ़ थी, वो बिल्कुल एक शब्द भी ना लिख सकती थी ना पढ़ सकती थी। और अरबी जो है वो बहुत सारी भाषाओं से फ़र्क है और ये वहाँ की ऑफ़िशियल लैंग्वेज होती थी लिखने और पढ़ने की। और वहाँ की जो कोलोकियल लैंग्वेज है ना, बोलचाल की भाषा, जो बोलचाल की अरबी है उससे थोड़ी उससे बिल्कुल फ़र्क थी। जो लिखने और पढ़ने की अरबी है वो बोलचाल की अरबी से फ़र्क है। और जो अनपढ़ लोग हैं वो जो बोलचाल की अरबी है वो बड़ा अच्छा बोल लेते हैं, लेकिन जो लिखने और पढ़ने वाली अरबी है वो नहीं उसको पढ़ पाते हैं, समझ नहीं पाते उसको। और मेरी माँ ने, वफ़ा सुल्तान कहती है कि उसकी माँ ने कभी भी कुरान या कोई भी Islam की किताब या उसकी जो टीचिंग्स हैं या उसकी हिस्ट्री के बारे में कभी नहीं पढ़ा। और उसकी नॉलेज उतने तक सीमित थी जितनी कि वहाँ की जो लोकल महिलाएँ थीं जो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन से जो सुनाती रहती थी, वो पास ऑन करती रहती थी, माँ से बेटी को, बेटी से उसकी बेटी को, वो सब ही उसको पता था। और इसीलिए इसकी माँ को कुछ नहीं पता था कि वो जो प्रीचर है मस्जिद में वो क्या कह रहा है। लेकिन वो इधर-उधर एक आध शब्द यहाँ-वहाँ से पकड़ लेती थी, लेकिन उसको पता नहीं था कि ये कैसे एक्सप्रेशंस में यूज़ हो रहा है। लेकिन उस प्रीचर को सुनना मस्जिद के उसको बड़ा फ़ैसिनेट करता था, वो बड़ी प्रभावित होती थी। वो यहाँ तक कि रेटिंग भी करती थी कि कहाँ का प्रीचर जो है वो कितना ज़्यादा उसका बढ़िया है, वो उसकी आवाज़ कितनी ऊँची से वो पता लगाती थी कि वो कितना उसकी रेटिंग करती थी और कि कितने इमोशंस से वो बात कर रहा है। और कुछों की वो तारीफ़ करती थी, कुछों में वो दोष निकालती थी। फिर ये कहती है कि इसकी माँ जो है वो बड़ी फ़ैसिनेट होती थी और कि भई वो चिल्ला-चिल्ला के बोल रहा है, तो इस बात से वो बड़ी खुश होती थी, लेकिन ये वफ़ा सुल्तान उस बात से बड़ा हेट करती थी। और अ, इस ये कहती है कि मैं जो है इस चीज़ से जो है वो निकल जाना चाहती थी और अब ये जो है इस कल्चर, ऐसे कल्चर से जहाँ पर चिल्ला-चिल्ला के और दूसरों को लूटने का ये कल्चर से ये निकल चुकी है। और ये कहती है अपने अनुभव से कि ये बताती है कि मैं अपने अनुभव से कहती हूँ कि दो मुसलमान अपने आप आपस में बात नहीं कर सकते जब बिना चिल्लाए। दस मिनट के अं, मिनटों के अंदर ही वो चिल्लाने लगेंगे, स्पेशली अगर वो एक दूसरे से डिसएग्री करते हैं और उससे कभी कोई अच्छा नहीं आ सकता। और जब तुम किसी मुसलमान से बात करते हो इन तो अगर तुम बहुत काम वॉइस वॉइस में और बहुत धीमे से बात करो तो उसको बड़ा मुश्किल होता है तुम्हारा पॉइंट ऑफ व्यू समझना।
उसको लगता है कि तुमने आर्गुमेंट लूज कर दिया है, कि तुम हार गए। ये भी मैंने बात <laughs> मैंने इतने डिटेल में मैंने पढ़ा था पर मैंने को एक एक बात का याद नहीं रहा। हाँ, ये कितना सही लिखा है इसने कि अगर कोई आराम से बोले तो इनको लगता है कि तुम हार गए और ये जीत गए। एक मुसलमान जो है वो दूसरे से अगर चाहे किसी मुसलमान से बात करे या नॉन मुस्लिम से, वो कभी याद नहीं रख पाता एक सिंगल शब्द भी जो दूसरे बंदे ने कहा है। जैसे कि इसकी माँ जो है कोई भी एक जो प्रीचर है जो मॉस्क में कहता था, वो जितनी बातें वो समझती थी, जितने शब्द उसको याद रहते थे, उससे ज़्यादा कोई ये लोग याद नहीं रखते। अगर यानी कि मुसलमान आपसे बात कर रहा हो तो वो उससे ज़्यादा दूसरे के शब्द याद नहीं रख पाएगा। अब ये ये भी ऊपर अल कुर्तुबी का इसने बताया था कि वो मुस्लिम स्कॉलर था 1214 और 1273 के बीच में, और उसकी आ, सबसे फेमस बुक है तफसीर अल कुर्तुबी, जो कि एक टेन वॉल्यूम कमेंट्री है, यानी ये तफसीरें हैं जो कुरानिक वर्स की हैं, लीगल इश्यूज बताती। तो यहीं पर हम इसको स्टॉप करते हैं। तो ये इसने बताया है, मुझे ये बात याद नहीं रही कि ये लोग जो हैं विदेशों में आते हैं और यहाँ पैकेटों में छेद वगैरह करते हैं, इन लोगों का नुकसान करना चाहते हैं अमरीकियों का। कितनी गंदी बात है, इन लोगों को तो जेल हो जानी चाहिए। हाँ, ट्रू ट्रू वर्ल्ड जी, मेरे पास तो ट्वेंटी सेवन रेफरेंसेस हैं Aisha की एज के ऊपर। था ही नहीं, बल्कि पूरा ही कर सकते हैं Rape बहिश्ती जेवर के अकॉर्डिंगली। इनके मौलवियों की वीडियोस भी हैं कि एक दिन की ओल्ड बच्ची जो अभी पैदा हुई है उसके साथ भी आप कर सकते हैं, क्योंकि उसमें कोई एज लिखी ही नहीं है कि इस एज पर करें, इसलिए कोई अभी पैदा हुई है उससे भी करा जा सकता है।
जर्नलिज्म टाइकून आपका दिमाग क्या खराब है? अपनी वाइफ कोई भी Arab शेख को ऑफर नहीं करता। पता नहीं कहाँ से ऐसी बेवकूफ़ी की जैसे रेगिस्तान में लोगों की बिना रेफरेंस के बिना किसी बात के ऐसे ही जो गप्पे मारते हैं ना लोगों के बारे में लूज टॉक ये वो वाली बात है कि दूसरों के बारे में झूठी अफवाहें फैलाना। अमीर सैफ़ी जी आपको मालूम ही नहीं है कि आ, कि आ, जो है वो हम गॉड का रिप्रेजेंटेशन करते हैं गॉड पर फोकस करते हैं। कोई पत्थरों को नहीं पूछता है। तुम्हारा दिमाग कितना छोटा और बेवकूफ़ है। अगर तुम्हें डिबेट करनी हो तो आ जाना। जर्नलिज्म टाइकून तुम अपना डर ना अपने अपने बच्चों और अपनी बीवी और अपने लोगों पर रख, रखो। समझ में आई? मैं तुम्हारी बकवास से डरने वाली भी नहीं हूँ। कल को मैं मेरे को कोई मारने आए तो मैं तुझसे कहूँ तू कल मारता हो तो आज मार दे और आज मारता हो तो अभी मार दे। मुझे समझ में नहीं आया आपका comment. कौन समीर पेस्टर? मैं तो किसी समीर पेस्टर को नहीं जानती। चलिए आप लोग इधर उधर की बातें कर रहे हैं तो मैं अब राघव झा जी ने फोर्टी रुपीज़ का कंट्रीब्यूशन किया थैंक यू सुरा एट अनफाल माले गनीमत Sunnat. हाँ।
ये तो बहुत ही बेवकूफ़ है, बहुत ही बेवकूफ़ है। यहाँ की विमेन जो होती है ना, उनको कोई टच भी नहीं कर सकता। उनका हस्बैंड भी उनकी मर्जी के बिना उनको टच नहीं कर सकता। तो हस्बैंड अपनी वाइफ को कैसे दे सकता है किसी और को? जब हस्बैंड ही अपनी वाइफ को टच नहीं कर सकता है उसकी परमिशन के बिना, यहाँ पर Rape समझा जाता है, चाहे शादी हो जाए उसके बाद भी Rape समझा जाता है। यहाँ पर शादी होने के बाद भी उसकी परमिशन के बिना हस्बैंड वाइफ को नहीं सेक्स कर सकता। समझ में आई? तो अपनी वाइफ को किसी और को देने का तो सवाल ही नहीं उठता। ऐसे बेवकूफ़ हो तुम, पता नहीं कौन से कुएं में रह रहे हो। तो फिर अभी मैं जो है ये स्ट्रीम क्लोज करती हूँ। आप सब लोगों को जय हिंदू राष्ट्र। मेरे को टाइम मिल गया थोड़ा सा research करने का। और मिलते हैं कल पाँच बजे ऋग्वेद में। और प्लीज़ फ्रेंड्स लाइक करें वीडियो को ताकि यूट्यूब उसको आगे रिकमेंड करे। जय हिंदू राष्ट्र।